मैं makecode.microbit.org में हूँ और यहाँ मैंने एक नया प्रोजेक्ट शुरू किया है। micro:bit को मोबाइल फ़ोन के bluetooth से control करने के लिए हमारे को दो चीज़ें यहाँ पे ऐड करनी पड़ेंगी। सबसे पहले हम यहाँ पर टॉप राइट में गियर बटन दबा के एक्सटेंशंस में जाकर हम यहाँ bluetooth का extension सर्च कर रहे हैं। और ये bluetooth का extension जब हम ऐड करते हैं तो हमारे को ये मैसेज मिलता है कि जो bluetooth का extension है वो डिफ़ॉल्ट जो रेडियो का extension यहाँ पर था मेक कोड में, इससे इनकम्पैटिबल है, तो हमारे को इसको रिमूव करना पड़ेगा। तो ये रिमूव करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हमारा अब रेडियो का extension हट गया है यहाँ से, हमें यहाँ bluetooth का extension मिल गया है। पर अगर हमें रेडियो कनेक्शन वापस चाहिए तो हम यहाँ एक्सटेंशंस में जाके ये रेडियो को दोबारा इंस्टॉल कर सकते हैं। और जब हम रेडियो को इंस्टॉल करेंगे तो हमारा bluetooth का जो extension है वो डिलीट हो जाएगा। तो ऑप्शन है कि या तो रेडियो वाले प्रोजेक्ट्स आप बना सकते हो मेक कोड में, या आप bluetooth वाले प्रोजेक्ट्स बना सकते हो। तो यहाँ पर ये जो bluetooth का extension है, इसमें हमारे को कई सारी सर्विसेज मिलती हैं जो micro:bit की सर्विसेज हैं, जिनको हम bluetooth के थ्रू control कर सकते हैं। तो अभी मैं bluetooth के extension से यहाँ पे ये ऑन bluetooth कनेक्टेड और ऑन bluetooth डिसकनेक्टेड ये दो बटन्स ला रहा हूँ। और इस इनके साथ हम केवल ये करना चाहते हैं कि हमारा जो micro:bit है वो हमारे फ़ोन के bluetooth से ठीक से connect हुआ कि नहीं, हमें उसकी इंडिकेशन मिल जाए। हम इन दोनों प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स को केवल उस इंडिकेशन के लिए यूज़ करना चाहते हैं। तो हम इंडिकेशन के लिए कुछ भी कर सकते हैं, हम आ, कोई एलईडी जला सकते हैं अपने micro:bit में, या कोई हम टेक्स्ट मैसेज रिसीव कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट मैसेज ला रहा हूँ कि अगर bluetooth से हमारा micro:bit connect हो जाएगा तो micro:bit की एलईडीज़ में सी फॉर कनेक्टेड डिस्प्ले हो जाएगा। और अगर फॉर एनी रीज़न हमारा micro:bit डिसकनेक्ट हो गया तो हमें पता नहीं चलेगा अनलेस हम कोई सिग्नल यहाँ से लें। तो मैं कह रहा हूँ कि अगर bluetooth डिसकनेक्ट हो गया तो जो एलईडी डिस्प्ले है उसमें डी जो है फॉर डिसकनेक्टेड ये डिस्प्ले कर देना। फिर इसके बाद हमारे को एक और extension चाहिए अपने मोबाइल फ़ोन को हमारे micro:bit से connect करने के लिए। तो ये जो extension है ये डिवाइसेस नाम का extension है, पर ये अब यहाँ से जो मेन जो ये लाइब्रेरी थी एक्सटेंशंस की, अगर मैं यहाँ से जाके एक्सटेंशंस में जाके डिवाइसेस ढूंढूँगा तो हमारे को अब अभी ये नहीं मिलता ये जो extension है, ये इस लाइब्रेरी से रिमूव करा जा चुका है। और यहाँ जो जो support dot microbit dot org है, यहाँ पे वो कह रहे हैं ये ब्लॉक्स इसलिए हटा दिए गए हैं क्योंकि ये जो ब्लॉक्स हैं ये कई सारे नए फ़ोन के साथ कंपैटिबल नहीं हैं। तो हम इस extension को फिर भी लोड कर सकते हैं और हम जो इस extension के फीचर्स को यूज़ करेंगे वो मोस्टली सब मोबाइल फ़ोन पे चल जाते हैं, बट it is possible कि आपके पर्टिकुलर मोबाइल फ़ोन पे ना चलें। तो ये एक आपको ट्राई करके देखना पड़ेगा। ये डिवाइसेस का extension ऐड करने के लिए हम अगर यहाँ स्क्रॉल डाउन करेंगे, फॉर डाउनलोड ये अवेलेबल है। तो ये जो extension है डिवाइसेस का, ये मैंने डाउनलोड कर लिया है। मैं इस जिप फाइल को अनजिप कर रहा हूँ। तो ये हमारी जो माइक्रो micro:bit डिवाइसेस है, ये एज अ हेक्स फाइल हमें मिल गया है। मैं मैक में काम कर रहा हूँ इसलिए इंटरफेस ऐसा है। अगर आप विंडोज़ में काम कर रहे हो तो इंटरफेस थोड़ा डिफरेंट होगा, बट इसेंशली आपको microbit devices dot hex file जो है वो मिल जाएगी। फिर मैं वापस अपने micro:bit की मेक कोड की विंडो में जाकर मैं यहाँ कह रहा हूँ कि इसको मैं यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। तो जब मैं ये हेक्स फाइल यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ तो हमारे को ये डिवाइसेस का extension मिल जाता है और डिवाइसेस के extension पे हमारे पास कई सारे और हमारे को प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स जो हैं वो मिल जाते हैं। तो इसमें से कई जो इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं कि tell camera to take a photo, और इसके अंदर अगर आप देखोगे तो और भी चीज़ें हैं, वीडियो कैप्चर एट्सेट्रा। मैंने एक्सपेरिमेंट करके देखा था तो मेरे एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन पे तो ये नहीं चले, आप ट्राई कर सकते हो। और क्योंकि ये ब्लॉक्स चलने बंद हो गए हैं इसीलिए शायद micro:bit ने इसको अपनी ऑफिशियल लाइब्रेरी से हटा दिया है। पर हम जो ये bluetooth बेस्ड कार जो बना रहे हैं इसके लिए हमारे को डिवाइसेस में केवल ये गेम पैड बटन चाहिए। ये जो गेम पैड है ये एटलीस्ट मेरे फ़ोन पे तो चल गया, होपफुली आपके फ़ोन में भी चल जाएगा। पर आई रियलाइज़ कि ये हेक्स फाइल ऐड करने की वजह से हम हमने जो हमने जो पहले प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स लगाए थे वो डिलीट हो गए हैं, तो मैं क्विकली उनको वापस ऐड कर रहा हूँ। तो ये मैं वापस when Bluetooth connected display C and when Bluetooth disconnected display D, ये कमांड्स मैंने ऐड कर दी हैं। अब हम जो अपनी कार बना रहे हैं इसमें बेसिकली आपको कोई मोटर ड्राइवर बोर्ड लगाना पड़ेगा, क्योंकि आप जो ये गियर्ड मोटर्स हैं इनको आप डायरेक्टली micro:bit से connect नहीं कर सकते हो। ये गियर्ड मोटर्स बहुत ज़्यादा करंट ड्रॉ करती हैं, तो जो जिनका लोड जो है micro:bit सीधा नहीं ले पाएगा। तो जो भी आप मोटर ड्राइवर बोर्ड ऐड कर रहे हो उस मोटर ड्राइवर बोर्ड का extension भी हमें यहाँ ऐड करना पड़ेगा। तो जो मैं मोटर ड्राइवर बोर्ड यूज़ कर रहा हूँ वो है किट्रॉनिक का मोटर ड्राइवर बोर्ड, तो मैं उसका extension ऐड कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ जाके एक्सटेंशंस में जाके यहाँ मोटर ड्राइवर बोर्ड सर्च कर रहा हूँ।
तो कई सारे मोटर ड्राइवर बोर्ड्स जो हैं डिपेंडिंग अपॉन आपके पास कौन सा है, आपको वो इसमें ऐड करना है। मेरे पास ये किट्रॉनिक का मोटर ड्राइवर बोर्ड है तो मैं इसका extension ऐड कर रहा हूँ। और इस extension को ऐड करके हमारे को ये कमांड्स मिल जाती हैं कि हम जो मोटर्स हैं उनको फॉरवर्ड या रिवर्स इससे हम चला सकते हैं। तो इसेंशली हमारे को यही प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स चाहिए। तो नेक्स्ट हम देखते हैं कि हमारे को कौन सी ऐप डाउनलोड करनी है। तो आप अपने Android phone में प्ले स्टोर में जाके अगर आप यहाँ पे micro:bit के लिए सर्च करोगे तो micro:bit से रिलेटेड यहाँ पे जो micro:bit की डिफ़ॉल्ट ऐप है वो मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छी नहीं है और जो रिव्यूज़ हैं और कमेंट्स हैं उनको भी यही लगता है क्योंकि वो बहुत उसमें बहुत बग्स हैं, वो ठीक से नहीं चलती है। तो instead of using the official app हम एक और ऐप यहाँ पर जो है उसको हम यूज़ करेंगे जिसका नाम है micro:bit डी पैड। तो आ, मैं ऑलरेडी micro:bit डी पैड जो है ये इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो आपको ये ऐप जो है इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। और भी ऑप्शंस आपके पास हैं, किट्रॉनिक मूव ऐप है, इसको भी आप ट्राई कर सकते हो in case micro:bit D pad app आपके लिए नहीं चली। इसके अलावा बिटी कंट्रोलर भी एक बहुत अच्छी ऐप है, जस्ट that कि वो पेड ऐप है, बाकी फ्री ऐप्स हैं। तो मैं अपने अपने फ़ोन पे ये micro:bit डी पैड ऐप जो है ये स्टार्ट कर रहा हूँ। तो इसका इंटरफेस इस किस्म का है, हमारे पास ये चार जो एरो कीज़ और न्यूमेरिक बटन्स मिलते हैं और चार हमारे को ये A B C D buttons मिलते हैं। तो हम जो प्रोग्राम करना चाहते हैं वो यही कि अगर हम अपने फ़ोन पे ये फॉरवर्ड का एरो दबाएंगे तो हम चाहते हैं हमारी गाड़ी आगे फॉरवर्ड मूव करे, अगर हम रिवर्स करेंगे तो रिवर्स, और थ्री से लेफ़्ट फोर से राइट। तो इसको अब हम प्रोग्राम करना सीखते हैं। तो हम गेम पैड बटन में यहाँ क्या कह रहे हैं कि अगर वन जो हमारा ये जो वन बटन है, अगर वन बटन डाउन हो तो हम चाहते हैं कि हमारी गाड़ी फॉरवर्ड जाए। तो फॉरवर्ड जाने के लिए हम चाहते हैं कि जो हमारी दोनों मोटर्स हैं, मोटर वन और मोटर टू, ये दोनों फॉरवर्ड डायरेक्शन में चलें और यहाँ हम स्पीड डिफाइन कर सकते हैं। मैं अभी स्पीड बहुत कम रख रहा हूँ ताकि जब मैं टेस्ट करूँ तो मैं स्लो स्पीड से इसको ठीक से control कर पाऊँ। तो इसी तरीके से let's say यहाँ पर भी मैं ट्वेंटी और ट्वेंटी दोनों को ट्वेंटी की स्पीड कर रहा हूँ। फिर हम चाहते हैं कि अगर हम बटन नंबर टू दबाएं तो हमारी गाड़ी रिवर्स हो जाए। तो इसके लिए हम इसको डुप्लीकेट करके यहाँ कह रहे हैं कि on game pad button two down हम दोनों चीज़ों को, दोनों मोटर्स को हम रिवर्स करना चाहते हैं और नंबर थ्री से हम लेफ़्ट और नंबर फोर से राइट चाहते हैं। तो मैं इसको डुप्लीकेट करके यहाँ कह रहा हूँ कि अगर टू नंबर थ्री बटन जो है वो डाउन होगा। तो हम चाहते हैं कि हमारी जो एक जो मोटर है वो दूसरी मोटर से थोड़ा फास्ट चलेगी। तो जब वो फास्ट चलेगी तो अपने आप हमारी गाड़ी टर्न, अपने आप हमारी गाड़ी टर्न हो जाएगी। और इस, इसी का मैं रिवर्स यहाँ कर रहा हूँ। और यहाँ मैं कह रहा हूँ ऑन बटन फोर डाउन, इसको मैं रिवर्स कर रहा हूँ कि ये वाली मोटर ट्वेंटी स्पीड पे होगी, ये फिफ्टी की स्पीड पे होगी। और अगर ऐसा होगा कि थ्री से ये उल्टा टर्न कर रही है, हम चाहते थे कि थ्री से लेफ़्ट टर्न करे पर ये थ्री से राइट टर्न कर रही है, तो हमारे को इन ये जो दोनों स्पीड्स हैं इनको रिवर्स करना पड़ जाएगा। तो ये जो चार बटन्स हैं इनसे हम अपनी मोटर को control कर सकते हैं। पर हम चाहें तो हम यहाँ पर ये भी बात ऐड कर सकते हैं कि micro:bit में हमारे को कोई इंडिकेशन मिले कि इनमें से कौन सी कमांड जो है वो एग्जीक्यूट हो रही है। तो ये करने के लिए मैं मैं बेसिक में जाके स्क्रॉल डाउन करके यहाँ से ये एरो की कमांड ला रहा हूँ। तो शो एरो नॉर्थ मीन्स कि वो you know upward direction में एरो होगा, यानी कि फॉरवर्ड मूव कर रही है, और साउथ मीन्स नीचे। और इसी तरीके से मैं बाकी दो में भी एरोज़ की कमांड डाल रहा हूँ। तो ये हमारी जो बेसिक कमांड्स हैं ये आ, हमारी तैयार हैं। इस प्रोग्राम को micro:bit में ट्रांसफ़र करने से पहले हमारे को एक चीज़ और करनी है कि हम ये अगर यहाँ पर ये गियर आइकॉन दबा के प्रोजेक्ट सेटिंग्स में जाएंगे तो हमारे को bluetooth से रिलेटेड ये चार कमा ऑप्शंस मिलती हैं। हम यहाँ पर पहली ऑप्शन सिलेक्ट कर रहे हैं, no pairing required, anyone can connect with Bluetooth. जो बाकी हैं वो भी काम करेंगी पर उनके लिए फिर कुछ एडिशनल स्टेप्स जो हैं वो micro:bit में आ, आ, लगाने पड़ते हैं। तो मैं अभी सबसे सिंपल वाली चीज़ ही यहाँ कर रहा हूँ। और यूजली अगर आप bluetooth बेस्ड प्रोजेक्ट्स कर रहे हो micro:bit के लिए तो प्रॉबेबली यही जो ऑप्शन है ये बेस्ट रहेगी। मुझे यहाँ पर एक कमांड और ऐड कर देनी चाहिए जिससे कि हम जो हमारी कार है उसको हम रोक पाएँ। यहाँ पे जो हमारा डी पैड के जो कंट्रोल्स थे इसमें हमने one two three four assign कर दिए हैं। तो मैं बटन ए को असाइन कर रहा हूँ कि हमारी गाड़ी का जो सो टू से ब्रेक्स अगर हमें लगाने हैं तो। तो इसके लिए मैं फिर से मोटर ड्राइवर बोर्ड से ये टर्न मोटर ऑफ की कमांड ला रहा हूँ और डिवाइसेस में जाके मैं यहाँ पे गेम पैड में ए बटन डाउन पे कह रहा हूँ कि मोटर वन को भी ऑफ़ कर देना और मोटर टू को भी ऑफ़ कर देना। और मैं एक फ़ाइनल चीज़ यहाँ पे कमांड ऐड कर रहा हूँ कि बेसिक में जाके मैं कह रहा हूँ कि ऑन स्टार्ट, और ऑन स्टार्ट पे मैं कोई आइकॉन ऐड कर रहा हूँ यहाँ पर। तो let's say हम यहाँ पर एक टिक की आइकॉन ऐड कर रहे हैं। इससे क्या होगा कि हमारा जो प्रोग्राम है ये ठीक से ट्रांसफ़र हो गया है। ये अगर हमारे को micro:bit में एक टिक मिल गया तो उसका वो इंडिकेशन होगा कि हमारे micro:bit में ये प्रोग्राम ठीक से ट्रांसफ़र हो गया है। तो इसके बाद मैं ये प्रोग्राम को micro:bit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ।
तो ये हमारा जो प्रोग्राम है, ये ट्रांसफ़र हो रहा है, ये ब्लिंकिंग एलईडी से इंडिकेट होता है और ये हमारे को आगे ये टिक मिल गया। इसका मतलब है कि हमारा प्रोग्राम ठीक से हमने ट्रांसफ़र कर दिया है। तो अब हम अपने micro:bit को अपनी ऐप से connect कर रहे हैं, अपने जो मेरे Android phone में ये जो micro:bit डी पैड ऐप है, मैं इससे control, इससे connect कर रहा हूँ। तो connect करने के लिए मैं ये bluetooth आइकॉन जो ऐप में है इसको दबा रहा हूँ और यहाँ पर मैं जाके स्कैन ऑन कर रहा हूँ। तो जितने भी यहाँ पे आसपास मेरे bluetooth डिवाइसेस हैं, जो कि काफ़ी सारे हैं, ये सब यहाँ दिखाई दे रहे हैं और इनमें से मैं यहाँ से ये बीबीसी जो मेरा micro:bit है इसको connect कर रहा हूँ। और ये connect होने के बाद अब हम यहाँ पर इस micro:bit को मैं अपने मोटर ड्राइवर जो हमने ये गाड़ी बनाई थी इस इसमें लगा रहा हूँ। ये जो हम गाड़ी बनाई है बहुत सिंपल है। ये एक शैसी है जिस पे ये दो मोटर्स लगी हुई हैं, गियर्ड मोटर्स हैं ये विद मेटालिक गियर्स। और हमारे पास यहाँ पर ये एक फोर बैटरीज़ का बैटरी पैक है और इसके ऊपर ये मोटर ड्राइवर बोर्ड जो है ये लगा रखा है। मोटर ड्राइवर बोर्ड में सिंपल कनेक्शन है। यहाँ ये जो दो हैं ये हमारे बैटरी से पॉजिटिव और नेगेटिव वायर्स आ रहे हैं और हमारी दोनों मोटर्स के जो वायर्स आ रहे हैं उनको हमने मोटर बोर्ड में यहाँ पर लगाया है। तो it is as simple as that. अब हमारी जो गाड़ी है ये कनेक्टेड है, इसमें ये जो टिक मार्क है ये आ गया है। और अब मैं इसको मैं अपने फ़ोन से इसको control कर सकता हूँ। तो अगर मैं बटन वन दबाता हूँ, वो कनेक्शन हमारा लूज़ हो गया था, तो मैं इसको फिर से अपने bluetooth से connect कर रहा हूँ। और bluetooth से connect करने के बाद अब हमारे पास यहाँ पर ये सी लिखा हुआ आ गया है, यानी कि ये कनेक्टेड है। और फिर अगर मैं यहाँ पर वन दबाता हूँ तो हमारी गाड़ी आगे चलती है, ए दबाने से रुक जाती है और दो दबाने से ये रिवर्स हो जाती है और अगर तीन दबाने से ये लेफ़्ट की तरफ मुड़ जाती है। एक्चुअली ये राइट की तरफ मुड़ रही है, जिसको हम ठीक कर देंगे। और फाइनली अगर मैं फोर दबा रहा हूँ तो ये दूसरी डायरेक्शन में मुड़ मुड़ रही है और इनके हमारे पास रिस्पेक्टिव जो एरोज़ इंडिकेशन है वो भी यहाँ पे आ रहा है। तो फॉरवर्ड, रिवर्स, राइट और <laughs> लेफ़्ट ये कैमरा से बाहर चली गई। तो ये जो बस टर्न्स हैं ये उल्टे हो रहे हैं तो इनको ठीक करने के लिए मैं यहाँ पर इनको बदल रहा हूँ। तो मैं इसको कह रहा हूँ कि मे बी इसको मैं टेन कर रहा हूँ क्योंकि वो बहुत फास्ट मुड़ रही थी और इसको मैं थर्टी कर रहा हूँ और लाइकवाइज इसको मैं थर्टी कर रहा हूँ और इसको मैं टेन कर रहा हूँ और इस प्रोग्राम को मैं फिर से micro:bit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो ट्रांसफ़र होने के बाद हमें ये टिक मिल गया और क्योंकि हमने प्रोग्राम ट्रांसफ़र किया है तो हमारे को bluetooth को फिर से connect करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ bluetooth में जाके स्कैन यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके ये जो micro:bit है इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ। ये ग्रीन इंडिकेट कर रहा है कि ये connect हो गया है। तो अब अगर मैं, और यहाँ पे मेरे पास ये सी की भी यहाँ पे micro:bit में हमें दिख रहा है तो ये कनेक्टेड है। और इसके बाद अगर मैं वन दबा रहा हूँ तो फॉरवर्ड, टू से रिवर्स, थ्री से लेफ़्ट टर्न और फिर रिवर्स, ए से स्टॉप और थ्री से, सॉरी टू से दूसरी तरफ टर्न। एंड फाइनली जब ये तो मैं कैमरा में टेस्टिंग के लिए मैंने स्पीड बहुत कम करी थी, आप यहाँ पर वापस जाके स्पीड को वापस जितना भी हंड्रेड परसेंट करेंगे तो ये कार बहुत फास्ट मूव करेगी। टर्न्स को भी मैं थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ और मैं इस प्रोग्राम को फिर से ट्रांसफ़र कर रहा हूँ।